नमस्कार, स्वागत है फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, मोदी कैबिनेट की मीटिंग में बड़ा फैसला। देश के 80 करोड़ गरीबों को मई और जून में मिलेगा फ्री में राशन। कोरोना की दूसरी लहर के कहर से जूझ रहे देश के गरीबों को केंद्र सरकार ने बड़ी राहत दी है। सरकार ने देश के 80 करोड़ गरीबों को मई और जून के महीने में प्रति व्यक्ति पाँच किलो राशन मुफ़्त देने का ऐलान किया है। बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट के, जी हाँ, केंद्रीय कैबिनेट ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत उन्यासी दशमलव आठ आठ करोड़ गरीबों को यह सुविधा देने का निर्णय लिया है। ममता तीसरी बार बनी बंगाल की मुख्यमंत्री, अगर यह शर्त नहीं पूरी की तो छह महीने में छोड़नी होगी कुर्सी। ममता बनर्जी आज तीसरी बार बंगाल के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। यह दूसरा मौका है जब ममता बंगाल विधानसभा की विधायक नहीं होने के बाद भी प्रदेश की कमान संभाल रही हैं। इससे पहले 2011 में जब ममता पहली बार मुख्यमंत्री बनी थी तो वो लोकसभा सांसद थी। इस बार वो नंदीग्राम से अपने पुराने सहयोगी और भाजपा उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी से चुनाव हार गई हैं। हार के बाद भी ममता राज्य की मुख्यमंत्री बन सकती हैं, लेकिन छह महीने के भीतर उन्हें राज्य की किसी विधानसभा सीट से चुनाव जीतना होगा। अगर ऐसा नहीं होता तो उन्हें मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ेगा। ओडिशा में आज से चौदह दिनों के लिए संपूर्ण लॉकडाउन। कोरोना महामारी की दूसरी लहर से बचने के लिए ओडिशा में आज से चौदह दिनों का लॉकडाउन लागू हो गया है। ओडिशा की नवीन पटनायक सरकार ने चौदह दिनों के लिए कंप्लीट लॉकडाउन लगाने का निर्णय किया है। सूबे में कोरोना संक्रमण के तेजी से बढ़ते नए मामलों की वजह से सरकार ने यह कदम उठाया है। मुख्य सचिव एस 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 सी मोहपात्रा की ओर से एक जारी आदेश में कहा गया है कि वीकेंड को छोड़कर सभी अन्य दिनों में जरूरी सेवाएँ उपलब्ध रहेंगी। सरकार की ओर से जारी आधिकारिक आदेश में कहा गया है कि लोगों को सुबह छह बजे से दोपहर बारह बजे के बीच उनके घरों के 500 मीटर के दायरे में जरूरी चीजें खरीदने की इजाजत दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने मराठा आरक्षण किया खत्म, कहा 50 प्रतिशत की सीमा तोड़ना समानता के खिलाफ। महाराष्ट्र सरकार की ओर से दिए गए मराठा आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। पाँच जजों की संवैधानिक बेंच ने आरक्षण पर सुनवाई करते हुए कहा है कि इसकी सीमा को 50 फीसदी से ज्यादा नहीं बढ़ाया जा सकता। इसके साथ ही अदालत ने उन्नीस सौ बानवे के इंदिरा साहनी केस में दिए गए फैसले की समीक्षा करने से भी इनकार कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने मराठा आरक्षण को खत्म करते हुए कहा कि यह 50 फीसदी की सीमा का उल्लंघन करता है। अदालत ने कहा कि यह समानता के अधिकार का हनन है। इसके साथ ही अदालत ने 2018 के राज्य सरकार के कानून को भी खारिज कर दिया है। दरअसल महाराष्ट्र सरकार ने 50 फीसदी सीमा से बाहर जाते हुए मराठा समुदाय को नौकरियों और शिक्षण संस्थानों में आरक्षण का ऐलान किया था।
यूपी में बढ़ाई गई लॉकडाउन की समय सीमा अब 10 मई सुबह सात बजे तक। पाबंदियाँ। कोरोना संक्रमण के बढ़ते संक्रमण पर प्रभावी नियंत्रण के लिए एक बार फिर वीकेंड कोरोना कर्फ्यू को 10 मई यानी सोमवार सुबह सात बजे तक बढ़ा दिया गया है। पहले तीन दिन का वीकेंड लॉकडाउन लगाया गया था। इसके बाद फिर दो दिन का, दो दिन का बढ़ाते हुए 6 मई सुबह सात बजे तक कर दिया गया था। लेकिन एक बार फिर इसे बढ़ाते हुए सोमवार सुबह सात बजे तक कर दिया गया है। लिहाजा यूपी में ये पूरा हफ्ता ही अब लॉकडाउन रहेगा। sbi में क्लर्क के पाँच हजार चार सौ चौवन पदों पर भर्ती, लग गई नौकरी तो इतनी मिलेगी सैलरी। bank में नौकरी की तैयारी में जुटे युवाओं को मालूम ही होगा कि देश की सबसे बड़ी सरकारी bank sbi ने हजारों भर्तियां निकाली हैं। इसकी आवेदन प्रक्रिया 27 अप्रैल से शुरू हो चुकी है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 17 मई 2021 है। bank ने देश भर में अपनी शाखाओं में क्लर्क लेवल पर पाँच हजार चार सौ चौवन पदों को भरने के लिए आवेदन मांगे हैं। योग्य उम्मीदवार sbi की आधिकारिक साइट S B I dot C O dot I N पर विजिट कर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा, हिंदुस्तान की बहुत मदद की। भारत जब कोरोना की दूसरी लहर से त्रस्त नजर आ रहा है, ऐसे मुश्किल समय में हर बड़ा देश न सिर्फ हिंदुस्तान की मदद को आगे आ रहा है, बल्कि अपनी तरफ से कई जरूरी वस्तुओं की समय रहते सप्लाई भी कर रहा है। इस लिस्ट में महाशक्ति अमेरिका का नाम भी शामिल है, जिसकी तरफ से वैक्सीन बनाने के लिए कच्चा माल दिया जा रहा है। अब राष्ट्रपति जो बाइडेन की तरफ से बड़ा बयान आया है। उन्होंने जोर देकर कहा है कि कोरोना काल में अमेरिका की तरफ से भारत की काफ़ी मदद की जा रही है। जो बाइडेन ने कहा है कि हम भारत और ब्राजील की काफ़ी मदद कर रहे हैं। pm modi से जब बात हुई तब समझ आया कि उन्हें सबसे ज़्यादा वैक्सीन बनाने के लिए कच्चे माल की ज़रूरत है। हम उन्हें वो भेज रहे हैं।